हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Deep_Classes में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है usane kaha tha कहानी के पात्र lehna singh ka charitra chitran। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। usane kaha tha कहानी में प्रमुख पात्र या नायक लहना सिंह है, जिसे गुलेरी जी ने यथार्थ और आदर्श के धरातल पर कुछ ऐसा गढ़ा है कि वह हिंदी कहानी साहित्य का अमर पात्र बन गया है। किशोर लहना एक बालिका के प्रति आकर्षित हो जाता है। इस आकर्षण में सहजता और मधुरता है। लहना सिंह के प्रेम, कर्तव्य, वीरता तथा चातुर्य का उभरा रूप उसके चरित्र में दृष्टिकोण होता है। लहना तगड़ा जवान सिपाही है जो ब्रिटिश सेना में नंबर 77 सिक्स राइफल में जमादार है। संपूर्ण कहानी उसके इर्द गिर्द बुनी है। लहना बचपन से ही साहसी है, इसलिए तांगे के नीचे आने वाली एक लड़की को बचाता है, जिसको वह तेरी कुमड़ाई हो गई जैसे प्रश्न पूछ पूछ कर सताता है। इस लड़की के प्रति उसके मन में कोमल भावना उत्पन्न होती है। प्रौढ़ावस्था में इसी लड़के को वह सूबेदारनी के रूप में देखता है। सूबेदारनी प्रार्थना युक्त करुणा स्वर में लहना से कहती है, तुमने उस दिन मेरे प्राण बचाए थे। आप घोड़ों की लातों में चले गए थे और मुझे उठाकर तख्ते पर खड़ा कर दिया था। ऐसे ही इन दोनों का बचाना यही मेरी भिक्षा है। सूबेदारनी की इस भिक्षा में प्रेम का आग्रह है। सूबेदारनी की स्वप्न पूर्ति के लिए लहना उसके पति और पुत्र की युद्ध में रक्षा करता है और स्वयं का बलिदान कर देता है।
फ्रांस में दलदल और ठंड में जब बोधा सिंह बीमार हो जाता है, तब लहना सिंह उसकी ड्यूटी देता है। अपने दोनों कंबल, बरानकोट, जर्सी बोधा को देकर स्वयं खाकी कोट और जिन कुर्ता पहनकर पहरे पर खड़ा था। जर्मनों के साथ संघर्ष में लहना सिंह बुरी तरह जख्मी हो जाता है, परंतु बोधा को पहली खेत में अस्पताल पहुंचाता है। इसी प्रकार वह हजारा सिंह की रक्षा करता हुआ अपने प्रेम और कर्तव्य का निर्वाह करता है। लहना सिंह युद्ध कला में कुशल है। आदमी को परखने की कला उसमें है, निर्णय क्षमता है। इसी कारण वह अपने शत्रु की चाल को तुरंत पहचान लेता है और एक दो प्रश्न के द्वारा उसके असली रूप को जान लेता है। लहना सिंह साहसी और वीर है। वह मानता है कि एक एक अकालिया सिख सवा लाख के बराबर होता है। उसके चरित्र में एक वीर सैनिक की द्वंद्वता है। लहना सिंह भावुक व्यक्ति है। मृत्यु से पहले की स्मृति में उसकी भावुकता का परिचय मिलता है। वह अपने घर से, बच्चों से प्यार करता है। वह फ्रांस की भूमि पर मरा, परंतु उसकी संवेदनशीलता और भावुक कल्पना ने उसे अपने घर पहुंचा दिया। चाचा भतीजा दोनों यहीं बैठकर आम खाना वाक्य से ही इसकी भावुकता स्पष्ट होती है। लहना सिंह एक निडर, साहसी और सैनिक वीर है। उसमें चुस्ती, फुर्ती, समय सूचकता और निशानेबाजी जैसे कई गुण हैं। वह अपनी सतर्कता और चालाकी से अत्यंत विषम परिस्थितियों में भी जर्मन सैनिकों को मात देकर अपने लोगों की रक्षा करता है। लहना सिंह एक अत्यंत चतुर और असूलों का पक्का इंसान है। विकट से विकट हालातों में भी वह संयम बरतता है और अपने धर्म के खिलाफ कोई अप्रिय कार्य नहीं करता। लहना सिंह जितना साहसी और वीर है, उतना ही संवेदनशील भी है। अपनी बाल प्रेमिका सूबेदारनी को दिया गया वचन वह कभी नहीं भूलता। उसके द्वारा दिए गए वचन की कटिबद्धता को निभाते हुए उसने अपने प्राणों का बलिदान दे दिया। लहना सिंह एक सच्चा देशभक्त और प्रेमी है। अपने वचन की कटिबद्धता और देश प्रेम की भावना के कारण उसने अपने प्राणों का बलिदान दे दिया।
इसके साथ लहना सिंह के चरित्र की कुछ विशेषताएं यह भी है। पहला, सच्चा प्रेम करने वाला। लहना सिंह अपने बचपन के प्रेम को पाने का प्रयास नहीं करता, बल्कि वह उसे भूलने का प्रयास करता है। हालांकि अपने इस प्रयास में वह एक दुकानदार की दिन भर की गाढ़ी कमाई का नुकसान कर देता है। यही नहीं, वह निडर कुत्तों को भी पत्थर मारता है, परंतु वह अपने प्रेम को उस लड़की के सामने प्रकट नहीं करता। दूसरा, एक बहादुर सैनिक। लहना सिंह एक बहादुर सैनिक है। वह विषम परिस्थितियों में भी अपना संयम नहीं खोता और बिना डरे नकली लपटन साहब को मार गिराता है। यही नहीं, वह मात्र दस सैनिकों के साथ ही सत्तर जर्मन सैनिकों से भिड़ जाता है। तीसरा, एक चतुर अफसर और सच्चा सिंह। लहना सिंह एक सच्चा सिख है। लपटन साहब द्वारा सिगरेट दिए जाने पर वह उसे पीता नहीं है। अपनी चालाकी से वह नकली लपटन साहब की पहचान कर लेता है। उसी की चालाकी की वजह से जर्मन सेना पर विजय मिलती है। चौथा, त्याग और बलिदान की भावना। लहना सिंह में त्याग और बलिदान की भावना कूट कूट कर भरी है। वह अपने वचन के पालन और देशभक्ति के लिए बलिदान दे देता है। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना usane kaha tha कहानी के मुख्य पात्र लहना सिंह के चरित्र चित्रण के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.